कोई भी लोकेशन ते पहुंचन वास्ते साधे वास्ते इंपोर्टेंट हों दई है रेफरेंस पॉइंट आज आसी एदी नीड समझांगे कि ज़रूरत ही की है बेना इस तो भी काम चाल सकता है आसी एक्जाम्पल लिया होया है यह थे तिन बॉकस रखे हो यहां मानलों एक कमरा है जेदे चाह यल्लो कलर दा एक रेड कलर दा एक वाइट कलर दा बॉकस पे आओ जा है कोई भी दो बॉक्सां वेच डेस्टस देता होया है एक एक मीटर दा डेस्टस है रेड एन वाइड देवे चिकमेटर है येलो तो रेड देवे चिकमेटर है होण मैं तो अनू कवाँगा कि तुसी मेरे हैंड एज़ा है ये नू गाइड करो कि मैं वाइड बॉक्स देखो जा सका I want to reach here मैं ये थे पहुंचना चाहना क्या तुसी गाइड कर सकते हो तुसी मैंनो की कहोगे मैं एज लोकेशन या एज पोजीशन ते पहुंचना चाहना मेरा हैंड एज थे आवे होण तुसी सब तो पहले कहन देओ सार एक काम करो दो मीटर दूर है तो अड़े तो मैं अच्छा जित्ते में हगा ओथो में दो मीटर चल जाना है ये चले गया दो मीटर अरे अरे सर उपर नू नहीं सर मैंनू था नहीं पाता ना तुसी मैंनू बिलकुल करेक्ट इंफ्रोमेशन दो कि मेरा हाथ हो थे पहुंचे है ना नहीं सर दो मिटर जाना है पर सिद्धा जाना है उपर न न जाओ अच्छा फिर थले नू चल जाना है नहीं सर एक लैंच रहो होरीजेंटल रहो अच्छा ठीक है फिर अधर नू चल जाना है गडबड काम हो रहा है यानि कि सिर्फ तुसी मैंनों एक information दे के इत्थे पहुंचा नहीं बारे मैंनों कोई ना कोई reference चाहिदा है ते ओधे वास्ते आसी की करते हां इक-इक करके समझांगे सानुक किस चीज़ी जरूरत है पहले तुसी notice किता कि ए जड़े तिनों box हान एक client चाहन तो तुसी की किता एक axis बना देती इस diagram चे देखो असी एक axis बनाई हुई है यह तों सिद्धी जा रही है हो ना तुसी मैंनों किया सर दो मेटर जाओ तो मैं उपर थल्ले नहीं जा माँगा मैं इस axis दे ही रहा माँगा तो ठीक है एकसेस ने मैंनों help किता इसे axis दे ए तिन box पर हो यहान पट हले भी क्या problem solve हो गई उन मैं एत्थे यहां एकसेस दे एत्थे आत रख्या होया है तो तुसी कहन दे सर white box जाना है मैं कहना हाँ जी पेजो तो तुसी कहोगे सर दो मीटर चल जाओ मैं धर नूँ चले गया हो हो फिर गलती हो गई हले वी एक चीज मिसिंग है साठी information दें जा जीडी important चीज है जिन्हों असी कहन दे हां reference point कि सर start ही किद्रों करोगे पहले ओस point ते आओ उधे वाद गल कर दे हां सारे distance जेडे में तुसी मेंनों दसने हान ओ कितों हान कीडे reference point तो हान ओ दसना important है ता असी की कर दे हां तुसी कर दे हां तुसी कर दे हो सर यलू जड़ा box है एननों तुसी reference point मान लो यह देखो diagram इते असी यलो ते 0 लगा ली है क्या x-axis नजर आ रही है हां जिद्दा चोटी class हां से कर दे हाया x-axis है राइट उन जड़ा reference point है 0 ते है उन में तुसी मेंनों क सर आ गया हैंड आ गया सर दो मेटर चलना राइट तो मैं दो मेटर इदर रो चल गया हाले भी मेरे दिमाग चीज समझने आ रही है उसर मैं 2 मेटर positive दे कह रहे है हां जे असी x-axis मननी हुई है ता left side नो नहीं जाना सी मैं 2 मेटर कहा तो तो आन्नों right side ही जाना चाहिदा सी ता देखो reference point की कह रहे है कि right नो असी positive माल लेना है तो जड़ा left side जेगे भी position आएगी औनो negative माल लेना है ता ए चीज याद कर लेनी है ये देखो right side असी positive numbers बोलाँगे तो right side ही जाओ सर और जे मैं left side बोल दा है तो उसी मैं नो left side दे number दोगे तो तो उसी negative लागे दस होगे minus 2 minus 1 एक कितों हो रहा है साढ़े reference point तो होन जे असी ए चीज दिमाग जे रख लिए axis दत्यान reference point दत्यान positive negative कदों कहना है कदों नहीं कहना है ए साढ़े दिमाग जे होवे होन गलती दा कोई chance नहीं रहा okay पहले ता solve कर लिए जड़े यसी question start किता सी है ना सर reference point ते आ आ जाओ आ गए 0 जिते है ओ तो ही सारे distance refer करने हन या ओ तो ही सारे distance मनने जानगे ओ तो ही position साढ़ी decide होईगी reference point important है यह किते भी हो सकता है यह थे यह यह लो बॉक्स दे मनन्या है होन साढ़ा कोचन है find white ता तुसी में नुकी कहोगे सर white ते जाना सर 2 meter हो जाओ तुसी 2 meter कह रहे हो इ I have reached the white box देखो एदे चो होन कोई confusion नहीं हो सकती मैं उपर था ले नहीं जाना क्योंकि तुसी मेंनो restrict कर देता है axis ते मैं पिछे नहीं नहीं जाना क्योंकि तुसी positive number 10 हो तो 0 ने किनना फायदा किता axis ने किनना फायदा किता यही ता साढ़ा frame of reference कहलानदा है चलो next question काल लेए एथे की हो रहा है यलो ते ही है reference point साढ़ा 0 और असी लबना है red red किते है sir answer की होएगा तो अदा तुसी की कहोगे sir 1 meter जाना 1 meter यह तर नहीं जावाँगा होन minus 1 नहीं जावाँगा होन है समझ गया तो अदा साब कि reference point तो right side positive है 1 meter कहोगे तो मैं एथे आके रुक जाना है and yes this is red एक और कर लिए चलो एते yellow find करना है ठीक है उन यलो ते था reference point already pay होया है तो मैं नो किते जान दी जूड़ते अगे पिछे नहीं sir you are at the yellow box साथा जड़ा reference point है वो यलो ते ही है तो नो किते जान दी जूड़ते नहीं है उत्थे ही position है yellow दी देख्या कितनी असानी होगी किसे भी position नो किसे चीज दी भी location नो असी दस सकते है बट ए चीज दिया रखनी है आसी कि reference point जिड़ा है वो साथी convenience दे सापनाल होगा एस question जो देखो आसी reference point red नो मान लेया है यानि कि जिते red box है वो 0 मान लेया है उन मैंनो जग्यरा guide करो white वास थे तो उसी कहोगे plus one yes one कहोगे तो मैं plus समझांगा ही तो उसी कहोगे plus one yes I have reached white good क्या तुसी मैंनो guide कर सकते हो कि yellow किते होएगा sir go back आगे बापिस ठीक है reference point दे ही सारे distance लेने हैं यह नहीं कि हुने एतनों लेना शुरू कर दिए reference point तो sir मैं reference point दे पहुँच गया हां जी sir yellow ते जाना है ता minus one हो जाओ उन मैं white दे नहीं जवाँगा तुसी minus कहोगे ता मैं reference point दे पुठी साइड या left साइड ही जवाँगा एक मीटर और ए मेनू yellow मिल जाएगा ता एजड़ा भी हाले तक discussion होया एदे चासी ए समझया कि किसी भी चीज दी position दसन वास्ते sun नू reference frame हो रंदी ओदे चे axis होन ओदे चे reference point साथा 0 होवे ता आसी एकदम exactly without any confusion दस सक दे हां position या location किसे भी point दी की हैगी है होन जड़ा असी एक जामपल समझया है location different different boxes दी लबनी चाही है axis बना के reference point बना के ओन दी ज़रूरत समझी है होन असी center of mass लब दे होए क्योंकि ओवी एक position एक point है ओनू लबन वास्ते भी sun नू reference point दी ज़रूरत पेएगी ज़रूरत पेएगी जड़ा एथ एक जामपल लेया होया है मान लो ए दो केजी दे point मास हान दोन्नों दा same ही mass है इना दा center of mass किते होएगा यानि कि कैन दा पाओ जे एक लाइन ज़ी बनादा वाँ imaginary एदा कोई पार नहीं imaginary लाइन मान लो यह हूं दी दो केजी एस पासे पे यह हूंदा दो केजी एस पासे डंबल जया तक कित्तों balance करना सी बिलकुल विचकार तो सानू पता है common sense ऐसा डिये बट हून common sense नू असी मैं दी फॉर्म चे दसना है यानकी position दसो सर कित्थे है center of mass हून असी की कर दे हाँ जिवे इना दे भीच distance किनना है विटा दो मीटर दा है और तुसी मैंनो उद्धा ही गलत information दे दो इना दे विचकार मैं कमा center of mass कित्थे है तुसी कहाँ सर एक मीटर ते है मैं अभी रोई करने लागता हूं उपर था ले जाईजे वाँ एक मीटर किते भी जा सकता मैं यह ना तो सबते पहले मैंनो की कहोगे सर एक मिनट पहले ना थोड़ा जया reference point बना लिए यह लो सब्ड़ा reference point राइट जीरो जीड़ा है यह मैं जीड़ा मास है टू के जी आड़ा left side उन्नों मान लिया है हूं दा सकते हो कित्थे है center of mass दो मीटर टोटल डिस्टेंस है दोन्नों बराबर वेठान ता इना दे विचकार मैं जाना होएगा ता किनना distance कवर करांगा मैं एक मीटर ता इत्थे साथा COM है और किननी दूर है हूं मैं नंबर दिवांगा ता बिलकुल ठीक रहेगा हो एक मीटर हूं मैं confused नहीं हो सकता क् कि reference point तुसी मैंनो 10 देता है मैं होन उस तो एक मीटर कोगे मैं देखांगा चा positive के अंदे पर हो तर right side ही जाना है exactly मैं center of mass दे पहुंच गया बट सारा खेल किदा है zero या साठे reference point दा axis किते हैं इमेजन कर लेनी है है हमेशा जरूरी नहीं है कि तो आनो axis बना के दिती जाए यह लोगी axis इमेजन कर सकते हैं बनान दी जुरूरत नहीं है बट फिर भी तुसी imagine कर सकते हो कि zero यह थे तर right side नो जेड़ी एक line जा रही है left side नो भी line जा रही है zero तो cross होके जिन्नों असी x axis छोटी क्लास आच कहन देया है हो गया हूँन एसे तरह आसी common sense develop करनी हूँन सानलों पता है reference point किते भी लाय सकते हैं आसी पिछले case चे की किता 2 kg जीते सीगा वो थे ही reference point यह साठा 0 रख ले आसी आसी 0 होर किते भी राख सकते हैं for example यह को मानलो ए 2 kg दे मास उही same question पर तरीका differently ना दो ना दे which distance किना है sir 2 meter दा है बट हूँन असी की कर रहे है जड़ा reference point है वो थोड़ा जया 2 meter दूर आगे और यह थो पहले थो 2 meter दूर इसाठा 0 है ठीक है उन मैं इत्थे गोला लगान दी जगा 0 ही बना दा हूँन एक्स एक्स एक्सेस दा 0 आ गया ठीक है एक्सेस बनान दी जरूरत है वेटा इतना imagine कर ले नहीं है city city line ठीक है ना बनान दी जूरत नहीं है common sense नहीं पता है एधर ले पास से की होना है negative value एधर से पास से positive होन क्या common sense नहीं हाले तो अनू formula नहीं दस्या दस्या दस्तों के कित्थे करके center of mass होएगा कि सोचो जगरा क्या center of mass दी location change हो गई है क्या हुन इना दे विचकार नहीं होएगा center of mass हाँ सर हाले भी विचकार होएगा बट क्योंकि साठा reference point थोड़ा जा दूर है location है इस reference point दे हिसाब नाल अलग number आएगा याना यानिकि साठी जड़ी common sense कह रही है बिल्कुल ठीक है रही है मैं इत्थे तो अनू 100% पता है reference point थे है सर जी पहले दो मीटर जाना पहना तो अनू फिर एक मीटर जाना पहना है तो तिन मीटर थे center of mass रख्या होया है यह reference point किते भी हो सकता है अनू देखो यह जड़े असी दो example किते एदे चाहसी पहले रख्यासी एथेर reference point फिर एक नवी जगा पट सानू distance पता हों ता कोई भी सानू confusion नहीं हो सकती बट येस जे सानू कोई ज़्यादा confuse करेगा ता असी आजाना है what is the formula सर एक formula दस्द वो कुछ भी system होए किते भी mass होए किना भी mass होए exactly निकलेगा जिदना असी एदो question किते हान हुन एही दो question असी formula रही करने है पहले formula सोन लेने है formula बहुत ही simple है formula to calculate center of mass of two point objects दो point objects पे होन distances सानू पता होन विचकार करने हन तासी कितना कडिये कि center of mass की होएगा ओधे वास्ते formula है याद रखना है let me use white com यह एक location है वो location तो अनू मिल जाएगी सर पहले दा mass फड़ो औन्नू एक length नाल multiply करो जिन्नू r1 कहन दिया plus second दा mass फड़ो औन्नू r2 length नाल multiply कर दो ते सारे आनो divide कर दो जिन्ना total mass है सर दो ही object है total mass की होएगा m1 plus m2 दुबारा तो देख ली यह key formula है you have to multiply each mass हर एक mass नू length नाल multiply करना है ते add कर देना है उपर आएगा ए नूमरेटर ते ते जड़ा denominator है वो दे चो बस mass कठा कर देना है m1 plus m2 यह सर r1 और r2 की है यह कित्थों आएगा यह length कित्थों होएगी यह सारी length कित्थों होणगी है बेटा r1 and r2 are position of m1 and m2 position कित्थां दस दे हां sir reference point दे हिसाब नाल right समझ लें दे हां की कहांदा पाओ है पहला question चीड़ा साड़ा सीगा वो देचे की सीगा 2K जीदा माहा से थे पे असी बेटा point object असी मन रहे है यह नहीं की box पे होया इस टेंशन ची नहीं पहणा की हुदा आकार की है point मन्या हो याँ यह टू के जीदा है यह भी 2K जीदा है ओके डिस इस M1 मैं कोई भी ना दे सकदा हां किसे नों भी इननों भी right साड़नों भी MN कह सकदा सी यह जस्त नाम देना है ठीक है M1 और M2 हां इनन दे दो नन दे विच दो मीटर दा डिस्टंस है जेड़ा सानूं पता है यह सानूं कोश्चन चे देता होया है और हो सकदा है सानूं यह भी देता है कि तुसे रेफरेंस पॉइंट यह थे ही मान ले ना कि जिथे M1 मास पेया होया है तर लेट एस अपलाई फॉर्मूला ना हो न सी की करना है फॉर्मूला अपलाई करना है ओके सी यह एम दा फॉर्मूला M1 नूं मल्टिप्लाई करो R1 नाल प्लस M2 नूं R2 नाल ते सारे नूं डिवाइड कर दो M1 प्लस M2 हो जाएगा याद ठीक है चलो करिए इन्नों सर वर्ट इस M1 देखो M1 की है 2 into R1 R1 इस पॉजीशन ओफ किदी सर देखो है 1 लिख्या होया है ता M1 दी ही पॉजीशन होईगी मास वन दी की पॉजीशन है रेफरेंस पॉइंट दे साबना सर इता ओ थे ही पेया होया है दी ही है ता A हो जाएगा 2 into 0 इता चलो सख हो गया 0 नाल जो भी मल्टिप्लाई हुए 0 हो जानदा है पर चलो फॉर्मला लाई जाए प्लस M2 M2 भी सर 2 के जीदा है गुड इन्नों मल्टिप्लाई करो R2 नाल सर वट इस R2 सर R2 इस दा पॉजिशन ओफ मास 2 फ्रॉम जीरो ता देख लिया किन्नी दूर है जी 0 हुन समझ गे एन्नों प्लस 2 कवा येस क्योंकि 0 इते है ता एदर नूं पॉजिटिव नंबर होने हन ता ए दो मेटर ही किलाएगा 2 डिवाइड की करना है बेटा मास कठा कर दो 2 कजी प्लस 2 कजी M1 प्लस M2 हो जाएगा 4 देखो की आंदा है ये ता कैंसल आउट हो जाएगा उपर आएगा 4 धल्ले भी आएगा 4 और आंसर आजाएगा 1 common sense देशावराल आजी ये ही कड़ आजी राइट 1 मीटर ही कड़ आजी और कर लिए second question जित्थे reference point चेंज हो जानता है चलो ओ question भी करिए reference point चेंज करके भी देख लिए किद्धा करना है second question चेंज की फर्क है वो देच सान्नों इत्थे 2 मीटर बाद इत्थे different color दे दमाँ इत्थे 0 मन्या होया है यह भी 2 मीटर है जी यह ना formula की होएगा सर change हो जाएगा reference point नहीं r1 r2 change होन गया होर की हुन reference point दूर चले गया ता distance या length जड़ी है position जड़ी है वो change हो जाएगी positive negative दा ख्याल रखना है ते answer मिल जाएगा तो चलो ओद्धा ही same ही उन पस reference point लग चल गया ता r1 r2 दा त्यान रखना है r1 r2 0 तो होएगा 0 जित्थे भी लेया होएगा वो तो तुसी r1 देखना है ते r2 देखना है तो चलो start कर ये same formula लाना sir what is m1 what is m1 m1 is 2 kg आसता change नहीं होया r1 change हो गया yes reference point लग चले गया sir ओथो दूरी देखो इधी area reference point m1 किना दूर है sir 2 meter दूर है positive भी बोला ना हाँ sir 0 दे right side दसी positive बन दे या ता जिड़ा m1 है देखो m1 है ये किते है ये 2 meter दी दूरी दे है clear चलो ता a हो गया 2 into 2 right plus m2 भी 2 दूरा है sir a r2 कित्थों करिए sir calculate again go to reference point जदो भी r1 r2 लेना है sir हमेशा reference point तो ही देखो चलो हुन पहुंचना है यासी m2 थे 2 meter plus 2 meter किना हो गया जी ये ता ये दी position था 4 है ये इस reference point दे coding ता ये आ गया 4 what about m1 plus m2 मास चेंज होए हन नहीं sir 2 plus 2 ही होएगा divided by 4 किया जाएगा पेटा 2 into 2 की होंदा है 4 plus कर देना है 2 into 4 होंदा है 8 divided by धल्ले है 4 8 जम चार 12 पटा 4 is equal to 3 याद करो common sense नहीं किता है तीन मीटर ही तकड़े है तो साथी जड़ी common sense है और जड़ा formula है ये हमेशा ठीक बैठेगा हुन 3 मीटर कहके same question center of mass थोड़ी ना change हो गया ओ तो विच का रही है दो-दो के जीदे विच बट तुसी कितों refer कर रहे हो ओ तो अनू 10 ना पवेगा हर r1 और r2 नो 0 तो ही असी हमेशा measure करना है ना थोड़ी जे question कर लिए हो ये लो एक और question जिदे च टू मीटर दा distance है अगेन मत चेंज की किता reference point एजड राइट शाडला mass है इते राख देता हूँ राइट सानु फर्क पहना चाहिदा कुछ फर्क नहीं पहनदा बस उतार दे जाना है की करना है असी 0 त्यांच रखना है किते है r1, r2 उत्तो ही लेने हैं ठीक है ता असी सी हम्दा formula ला दिये और फट फट थोड़ा formula लाइए हूंदा की पही है formula है sir 1 को mass फड़े हो a फट लिया m1 कहलो m2 कहलो पहले एक दीगाल करो sir 2 के जीदा mass okay multiply कर दो sir a reference point तो किन्ना दूर है और यह ता उत्त ही पहाँ है ता sir 0 का हो इदी position 0 होते है correct फिर sir इन्हों add कर दो second mass पड़ो a है second mass sir a 2 multiplied by 80 0 मन्या हो यह ता left side जा रहे हो जदो भी तुसी x axis मननी हो यह ते सिद्धी ता इत्थ positive नंबर आने सी हुन इत्थे negative आएगा ता सी minus 2 कवाँ गई वसे थोड़ा जे ख्याल रखना है क्योंकि reference point दे सानल दसरे हो जे इन्नों भी 2 meter कहता ता बंदेने ता गानू चल जाना घल्थ हो हो जाएगा minus 2 कहना पाएगा भी पिछे है right left side दो है now divided by 2 plus 2 4 right करन दी जो इतनी M1 M2 ठीक है चलो ए cancel out हो जाएगा this is minus 4 divided by 4 minus 1 meter ते साटा center of mass है यानि कि 0 तो सर माइनस 1 हो जाओ you will get the center of mass यह थे होएगा right ता इतना सी reference point दे सावनाल चल सकते हैं थोड़ा जै negative positive ता त्यान रखना है चलो next question कर दे हाँ यह next question solve कर लेते हैं 2 kg और 8 kg का mass है और 20 meter का distance इनके बीच में है और जो reference point है जो 0 से दिखाया जाता है question में वो 10 meter दूर है तो अब कैसे distance लें कैसे formula लगाए पीटा formula हमें याद रखना है और उस हिसाब से चलते जाना है देखो तो हमारा cum क्या हो जाएगा सर पहला mass लीजिए सर कौन सा लें यह कि यह कोई भी जो आपकी मर्जी हो पहला लीजिए इसको multiply कर दीजिए r1 से यानि कि सर यह हमारे reference से कितना दूर है यह रहा reference point 2 kg 10 दूर है लिख लिया 10 अब add कर दीजिए किसे second mass को और उसका distance कितना है reference point से सर यह reference point रहा 10 plus 20 सर total हो गया 30 तो 8 वाला 30 दूर है divided by कितना सर 2 plus 8 m1 plus m2 10 हो जाएगा चलिए अब इसको solve करना है calculator से कर लीजिए नहीं तो यह तो simple ही है 2 into 10 is 20 plus 240 divided by 10 260 हो जाएगा उपर नीचे हो जाएगा 10 0 से 0 कट जाएगी 26 आप calculator भी use कर सकते थे simple next question करते हैं चलिए इस question को देख लीजे यहाँ पर 2 8 kg का mass है दोनों के बीच में 20 m का distance दिया है पर reference point जो है वो 10 m दूर लिया गया है यहाँ पर जो यहाँ 0 पर दिखाया गया है हमें जादा चिंता करने की जरूरत नहीं है हमें formula पता होना चाहिए formula यह नहीं पता तब तो मुश्किल है formula याद अच्छे से होना चाहिए अब तो करते जाना है देखिए c um कैसे निकालते हैं सर पहला कोई mass ले लिजिए यह पकड़ा इस mass को 2 kg का है सर इसे multiply होगा यह जितना दूर है जो इसकी position है reference point से तो ले आईए अपना हाथ जीरो यह है बताइए इसके हिसाब से यह 2 kg कहाँ पड़ा है सर यह तो पीछे है तो पीछे को negative बोल दीजे तो माइनस 10 multiply कर दीजे माइनस 10 से देखा ना figure में नहीं देखना है जादा कि पता नहीं क्या हो रहा है आप देखिए आपको जो चीज़ चाहिए वो मिल रही है कि नहीं चलिए अब प्लस कर लेते हैं जमा कर लेते हैं second mass पकड़ा 8 इसके साथ कुछ multiply होगा sir क्या multiply होगा multiply होग यह reference से कितना दूर है अच्छा यह यहां से कितना दूर होगा total तो इन दोनों के बीच में 20 का distance है तो 10 तो यह cover हो चुका है तो बागी कितना रह गया होगा 10 ही रह गया होगा बट अब इसको क्या बोलू नेगटिव बोलू नहीं नहीं यह तो right side को है right side को हम positive मेली मानते है यह जो distance है this is 10 थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ा right बट अगर reference point पता है तो आप खुद automatically निकाल लेंगे तो यह भी कितना दूर है हमारे यह है हमारे से 8 kg जो है जो 10 distance पर है चलिए divided by दोनों का add 2 plus 8 10 होगा देखते हैं क्या होता है दीखें यह हो जाएगा 2 into minus 10 क्या होता है minus 20 plus 8 into 10 क्या होता है 80 divided by 2 plus 8 नीचे आजाएगा 10 88 में से 20 गटा देजिए 60 divided by 10 00 कट जाएगा 6 meter 6 meter का मतलब क्या हुआ इसको थोड़ा समझिए यह 6 meter distance किस्से है reference point से तो देखें यहाँ 0 है यहाँ तक 10 हो जा रहा है तो यह यहाँ पर जाके हमें center of mass मिल रहा है 8 kg के बिलकुल पास और 8 kg के पास क्यों गया अरे भारी यह जादा यह हलका है तो center of mass देखो कितना 8 kg के पास चले गया अब कुछ questions हैं जो आपने as a practice कर लड़े हैं झाद सबस्भार अपने यहर 17 वारे यह जो